नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों आज के जो वीडियो इसमें हम बात करेंगे यहाँ पर यूपीएससी के द्वारा जो हाल ही में एनडीए और एनए के जो एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं, और अगर आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा, इसमें आपको पूरी प्रक्रिया बताई जाएगी। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और साथ में जो ये घंटे वाला आइकॉन है इसे जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारे आने वाले जो वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो इस समय जो हम यहाँ पर ये जो यूपीएससी जो है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, इनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट इस पर है। तो जैसे ही आप जाए यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप एडमिट कार्ड का ऑप्शन ये देख सकते हैं। तो जैसे ही आप एडमिट कार्ड वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो एक नया पेज ओपन होगा। तो इसमें आप देख सकते हैं ये admit card for exam of UPSC और रिक्रूटमेंट पोस्ट के लिए। तो इसके बाद आपने ये जो यहाँ पर यूपीएससी वाला जो दिया गया है इसके ऊपर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आप जो इस पेज पर आ जाओगे। तो यहाँ पर भी आपके सामने दो पेज जो आए हैं, दो ऑप्शन आए हैं, सम्मिलित रक्षा सेवा परीक्षा और राष्ट्रीय अकादमी नौसेना अकादमी परीक्षा। तो उसके बाद जो आपने ये जो नीचे वाला जो लिंक है डाउनलोड वाला, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाओगे। तो यहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं national defence academy and naval academy examination two 2021, और यहाँ पर जो है ये ईयर दिया गया है और इशू डेट एंड डेट, और एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही हम इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। तो महत्वपूर्ण अनुदेश इसमें दिए गए हैं, पहले आप जो है इसे पढ़ लें क्योंकि इसमें महत्वपूर्ण जानकारी जो है एग्ज़ाम से संबंधित दी गई है कि क्या क्या आपको एग्ज़ाम में लेकर जाना है और क्या इनमें से नहीं लेकर जाना है। तो सारा इंस्ट्रक्शन इसमें यहाँ पर जो है बताया गया है। और अगर आप इसे जो है यहाँ पर प्रिंट करना चाहते हो तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, और अगर नहीं चाहते हैं तो उसके बाद have you read and take the print out of important instruction, तो उसके बाद आपने यस जो यहाँ से कर देना है।
तो यस करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज यहाँ पर ये ओपन होगा। तो बाय रजिस्ट्रेशन आईडी और बाय रोल नंबर, तो हम जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी जो है इसके माध्यम से एडमिट कार्ड जो है उसको निकालेंगे। और किसी कारण से अगर आप अपनी ये रजिस्ट्रेशन आईडी को भूल गए हैं तो यहाँ पर से ये क्लिक here पर जा क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और नोट एक में महत्वपूर्ण जो यहाँ पर सूचना ये रहेगी कि it is necessary for the candidate to take print of important instruction to the candidate before downloading the e admit card and bring the same along with the e admit card to be permitted to enter the examination hall. तो क्लिक here पर क्लिक करने के बाद भी आप उसी पेज पर आओगे जिस पर हम जो इससे पहले आए थे। तो उसके बाद जो हम यहाँ जो ये रजिस्ट्रेशन आईडी वाला जो दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपने अपना जो रजिस्ट्रेशन आईडी है फिल करना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद जो कैप्चा दिया गया यहाँ पर फिल करना है। कैप्चा अगर आपके समझ में नहीं आता है तो यहाँ से आप रिफ्रेश भी कर सकते हैं। तो दूसरा जो है उसके बाद यहाँ पर ये आ जाएगा, ये आपने यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद सबमिट कर देना है। तो सबमिट करने के बाद आपका जो एडमिट कार्ड है ये आपके सामने आ जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है यहाँ पर ये जो यूपीएससी के द्वारा जो एनडीए और एनए का जो एग्ज़ाम लेना है इसके एडमिट कार्ड आप निकाल सकते हैं। तो ये जो है यहाँ पर महत्वपूर्ण अपडेट थी। और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ अंत तक बनाने के लिए धन्यवाद।